आज हम ये समझने का प्रियास करेंगे कि प्रियोगवाद और अग्ये के कावे का क्या संबंध है आदो निकाल के कावे आंदलोने उपर यदि नजर दोड़ाई जाए तो इनकी समय सीमा आरम में 350 से लगा के 300 वर्स तक ठहरती है जो समय के साथ में कम होती चले गई और समकालिन कविता तक आते-आते दस और 15 साल के कम समय में आरम बोकर के अंदोलन भी इनके क्या कारण ओसकते हैं अनुगूतियां क्या संक्षिप्त होती गई हैं, जो सहित आंदोलन सेकड़ों सालों तक कई दस्कों तक विश्तार पाते थे, वे थोड़ी से समय में क्यों समाप्त होगे, सहित जेतना के स्वतंत्र होते जाने के कान से ये संक्षिप्ती करण हुआ होगा, इसका अच्छा उ आदुनिक आल में स्वचेतना की दोरा आदुनिकता का जो आरंब हुआ है, और इसी आदुनिकता के क्रोड से नई विचार प्रणाली, नई सोच, नई समझ, अपने प्रिवेश को देखने की नवीन द्रश्टी, जिसे प्रंप्रागत संस्ताओं के डांचे भरबरा करके द्राम उन नियुको कवत्ति नी बद्रणार नियुको के बदहे, भरब द्रह जगे, द्रम का इस्तान पर रारनेती ने लिया, जिसे विवेक ऑर वत्रिक्ता का वातान 것이 स्वाद्ध पू. जिशेश को भूपती माननेवारे मज्जेकालीन कविदरष्टी आदुनिकाल में राष्ट समाज और वेक्ती पर चिंतर्मन करने लगी यही कारण रहा होगा कि आदुनिकाल में आंदोलन छोटे-छोटे ही रे, कविदरष्टी जो जो राज्ये पर स्वतंद्र होती गई मा जानव मन की सद्यों में दबे भाओं को उखाड पचाड करने लगी इसी से उसके लेखे के प्रतिबदता भी समाज और राष्ट का हित को ध्यान में रख करके लिखी जाने लगी और बारतेंदू के बाद साहिते की एक छटपटाट रही है मुक्ति की चाहा रही है और होनी किसी भी जीवित जाती की जाती के मानस की प्रादिन जाते मुक्ति की छटपटाट ने पेदा हो तो प्रादिन धरती पर पत्थर और पाड़ों और उसे मुर्दा जाती के बीच में कोई अंतर नहीं रह जाएगा जीवन का ये इस्पंदन ही तै करता है कि अखिल विश्व को विचारने के लिए बात दे किया प्रिणाम ये हुआ कि कोई साही तेकार कोई मार्क सुझाता तो दूसरा उसमें कम्या निकालकर दूसरा मार्क प्रसुष्ट कर देता लेक्षकों ने दलों की सी स्थिति बन गई और सुझाए गई मार्क आंदोलों का रूख ले लिया यह आंदोलन चायावाद, हालावाद, प्रपध्यवाद, प्रगतिवाद, प्रियोगवाद, नई कवीता, अयकवीता और इसके बाद एक लंबी सुझी है जो कावियां आंदोलों की कुकुरमुताओं की तरह पनप गए किन्तु आरम के कावियां आंदोलन में जो गंबीरता और उची का प्रिशकार का जो भाव था वो बाद में लुप्त होता गया और आंदोलन फेशन और अलग दिखने की चाह में निमिक होकर के खड़े होने लग गई पहले ये मुक्ति रानेतिक सता की रही होगी और बाद में लग से व्यक्ति मनुष्य की मुक्ति पर आकर के टिक गया होगा रानेतिक सता से रही और बाद में सामाजिक और व्यक्तिक कुंठाओं से भी हो सकती है समाज बदरा, खून बदला, प्रिष्टितियों में प्रिवर्तन आया, मगर वेक्तिक इस्तिति वही रही। पहले वे विजेशी रानेतिक सता के दबाम में था, अब समाजिक और संस्ताओं और रानेतिक और जैसी विडम बनाओं का शिकार होता गया। मुक्ति के तमाम प्रियासों की कम्या उजागर होती गई और नए प्रियास दारी रहे। पीट पर खड़े कावी आंदोलन है, गनानन्द, बोधा, ठाकूर, आदि, स्वचंद, कम्यों निरितिकाल की संकीन मानशिक्ता पर सवाल उठाये थे। बारतेंद और रिसंदर ने गुलाम मानशिक्ता को स्वदेशी चेत्रा से स्वयुक्त हो करके समराज्यवादी सक्तियों में की असलेश से परिचित कराया था। द्वेदी यूगीन विचान परनारी सामाजिक विसंदा उसी ग्रेश्ट मनुश्यकों वस्त विस्तिति से हमारा परिचे कराया था। प्रेमचंद विदेशी सता से ज़्यदा सोशक जमीदारों सामंतों मील मालिकों के दमन चक्र को समझ करके सोशन के खिलाफ एक समझ पेदा करते थे। चायवादी संसकार स्वतंधरता की करपना कर उसे प्राप्ट करने की जितोड कोशिश करते थे। किन्तु चायवादी कोमल वहों से समझ नहीं हो सका तो प्रगतिवादी व्यचारिक पेने पर ने शोशन के अस्तर को काट डालने का प्रियास किया। प्रगतिवाद रानेतिक नारेबाजी से ग्रस्त दिशाहीन जो राजमाईस थी अब इसका विसलेशन इस बात से इसफ़स्ट हो चुका था कि बाहर का सुदार तब ही संभव होगा जब घर में परिवर्तन होगा। बारी प्रिवेश तभी बदल सकता है जब वेक्ति अपने मन को बदले पुराने प्रंप्राओं रोडियों जो आधुनिक भाबोध कोवन करने में एक्सम है उसे उन्हें को तोड़ा जाए सब के घर में आग लगी हो तो अपने घर की आग बुजाए जाए ये सबसे अच् करना होगा तब ही हमारा समाज और राष्ट की स्थिति को हम बदल सकते हैं व्यक्ति की मानसिक्ता को समझ कर यूगिन मानसिक्ता को बदलने की ये महत्य प्रियास प्रियोग द्वारे संब हुआ इस प्रियास कि सार्थ को मिगादा करने वाले सचिरानंद हिरानंद वाद से अगे हैं अगे स्भम मानते हैं कि प्रियोग सब भी कालों के कवियोंने किये हैं ये द invent पही किसी काल विशेश की दिषा प्रियोग की प्रवर्षरत्य उना सुभा वी किये किन्तु कभी क्रम से अनउभव करता आया है कि जिन किसेत्रों में प्रियोग हुए हैं उसे आगे बढ़कर तब तक उन किसेत्रों में एन्वेक्षन हो करना चाहिए जिने अभी नहीं छुआ है और उनका जिनको अभी अभेद्यमानल मान लिया गया है प्रियोगवाद का आरंब 1943 में तार सब्तक के प्रकाशन से माना जाता है तार सब्तक में अगेजें के प्रियोग सील होने की जो बात कही गई है उसी को आधार मानकर आगे आने वारे दोर में प्रियोगवाद का नाव दिया गया फिर भी विद्वानों की इस पर सहमती भिन कicz भी plupart इसका शरीग्रैस में प्रतिक से कुछ टार सप्तक से वांते हैं यहां टार सप्तक के प्रकाशन से आदुनिकटा का शुत्रपात माना जाता है कि इसे तर्लिण जूर्पात का नहीं कुट सवरकाия वाद के संसलिस्ट रूप से जुड़ा माना जाता है तार सब्तक से प्रियोग वाद का आरम तब से मान सकते हैं जो बादुनिक्ता का प्रथम लक्से स्वचेतना का प्रकाशन तार सब्तक से माना जाता है इसी प्रकाश डाक्टर बचन सिंग तार सब्तक के प्रियोग वाद से होता है तार सब तक की भूमिका पर तेज रोसिन डालने से लेकर का मंतव इस्पस्ट हो जाता है वह कहते हैं कि सातों कभी किसी भी एक श्कूल के नहीं है वे राही नहीं राओं के अन्वेसी है चाहिए लोगतंत्रों या उद्योगों का सामाजी कंड इनके बारे में सब क मत एक नहीं है इनकी रचनाई प्रियोग शीलता के नमूनी नहीं है भूमिकार भूमिका कार अपने डंग से वेक्ति स्वतंतरता प्रियोग शीलता और वेधिवी को रेखांकित करता है विचारकों आलोचकों ने अपने अपने डंग से प्रियोग वात का आरंब और नामक दुआ में होते आएं कि इन तो प्रियोग वाद उन लोग उन कविताओं के लिए रूड हो गया जो नए नए बोदों नए समेदनाओं और नए प्रिशित विचारों सिल्पकार्थ चमतकारों के लेखक रूबुरू में तार सब्ते के माद्यम से बुनी सो तैयारिसमें प्र ने होने वाले प्रियोगों की और संकेत किया गया है इसी प्रियोग सब्द को पकड़के आलो तुनो आलो तुनो ने विंग्यात्म के लाजे में प्रियोग वाद नाम दे डाला प्रियोग वाद नाम ब्रामक है क्योंकि इस नाम से ये भाव टपकता है कि इन कवियों ने प्रियोग को उसा दिमान करके एक नया वाद खडा कर दिया इसके अलावा प्रियोग वाद के बारे में और भी कई बातें निकल करके आती है और इनकी पृस्थितियों पर विचार करने से ये बात इस पर ठोपाएगी कि रानेतिक प्रिष्टितियों पर हम यह दी विचार करें तो इस दोर में तार सब्तक का जो प्रकाशन गुनिशो तैयारीस में हुआ था भारती रानेति में बड़ी उथल पुथल थी विदेशी सता से मुक्ति के लिए तीवर आंदोलन चल रहे थे प्रति एक विचार धार में अहिन सात्मक तरीके से बारत्रों डवांदोलन चला रहे थी सारा देश तीवर किरिया प्रति किरियां में लगा वा था आजादी पाने के दो तरीके उसमें मुक्य रूप से थे एक तो सत्यागरे का और दूसरा क्रांति का इन तरीकों से लोग अपने अपने इसाब से प्रियास कर रहे थे प्रविधी के विकास का सीधा प्रिणाम यह हुआ कि इन आंदोलोनों की गतिबड़ी संसार की सिमाई संकुचित हुई इसे मनुष्य एक दूसरे क्यादी का दिक संपर्क में आया वे मनुष्य की तेजी से बढ़तावा संपर्क मुल्य हिंता की स्तिती का एक प्रदान कार्ण बन गया एक सीमा की बाद मनुष्य मनुष्य के लिए सब से ज़्यादा खत्रा हो जाता है अधिकादी एक बार संपर्क होते रहने से मनुष्य की अनुभूती सक्ति का क्सरण ह होता है लोई का लोग अकार देता है तो अनुभुतिक अक्षण मानुए स्वहार्द में उत्रोंतर कमी और तरह तरह की कठोड़ता का विकास जिसका साक्षे हमारे समकालें जीवन और साहिते दोनों प्रस्तुत करते हैं मनुष्य मनुष्य से संपर्ग बढ़ते हुए और शंगर्ष की मनस्तिति को जर्म देता है जो कि बोधिक चेत्रा के के केंज्रों को प्रस्पर संपर्ग का सोभाई पुरिणाम है खास तोर पर आदुनिक प्रिग्रही समाज में द्वित्य महायूद में फिर हम विभाजंग रेखा माने तो उसे पूरो भारत का उस्त मन अपने समुछी जीवन काल में सो दो सो वेक्तियों से मिल पाता था परसंचार की प्रतिक्स रेल मोटर जाज अप्रतिक्स रूप से डाग तार टेलीफोन समाचार पत्र सिनेमा रेडियो और दूर्दसन सादनों की साहता से अब उसके परीचिय और भावात्म विचारों का आदान परदान होने से कई क्षेत्र उसका कथ कई प्रतिसत उसका संपर्क बढ़ गया उन्नत देशों में ये इस्तिती और भी ज्यादा समयदन सीलता की तरफ लेगी जिसे अनुबती का क्सरनुआ और सनाइक रोगों की बड़ोत्री हुई कुल मिलाकर के अनुबती क्षे में संसनी का प्रविश तेजी से बढ़ता गया देशी पूंजीवाद विदेशी पूंजीवाद की चत्त चाहिन में स्वं को सुरक्षी तनुबव करता इसके अलावा सीत्यूद का भी एक कारण रहा और इन्होंने साहितिक परिश्थितियों को इस हिसाफ से जन्म दिया कि इस काल में तरह तरह के रहा नेतिक और समाजी क्षेत्र में एक परिवित्न की होड़ सी लग गई ठीक उसी प्रिकार साहिते के क्षेत्र में भी नए-аче प्रियोंग औॉने लगई ये मूलते काल साहिते के परचार और परचार का काल है साहिते के तमाम विदाओं का उद्वम और विकास तिवर गती से प्रगती के और बढ़ने लगा उपनियास काने नाटक कविता एकाम की निबंद संस्मन रिपोर्टाज आधी अनेक साहिते विदाओं को लेकर करके रचनाई होने लगी साहितेकार ग्यान विजान के संपर्क में था मार्ट सुआत के साथ मनो विशले स्वाध का प्रभावी जोरों पर चलने लगा हर देश का साहितेकार इसे प्रभाई था रूचियों, मनोभाओं और मान सी कुलजनों को लेकर तमाम रचनाएं दड़ले के साथ लिखी जा रही थी और साहिते माने ताब उने प्राप्त हो रही थी मनुस्य और उसकी देने के समझे हो आद्धी को लेकर के तमाम रचनाएं प्रकास में आई आज इतने भी नुतन सेलियां हिंदी साहिते में प्रिलक्षित हो रही है उन सब का बिजारोपन इसी काल में आरंब हो गया था इसी समय हम देखते हैं कि हिंदी साहिते की स्थिती काफी प्रोड और सुद्रड हो चुकी थी चायवाद इसाहिते विक्सी था उसमें विवित प्रवर्तियों का दर्सन भी हुआ जो काफी प्रोड थी स्वतंतरता से पूरो साहिते में राष्ट बक्ती का एक आंदोलन रूप लेने लग गया था राष्ट के प्रती सची लगन और निष्टा का उदान इसकाल में रचित रचनाओं में भरे पड़े हैं स्वतंतरता प्राप्ति के बाद के साथ बारतिये जनता में सामाजी के जने के नई लहर आई बारत सरकार के सामने राष्ट निर्मान के समस्या मूँ वाई खड़ेती सरकार की योधना इस शुरू की पंतवर्ची योधना के द्वारा इसकारी संफाजित करने का लग से किया गया इसे देश के विकास में कुछायता भी मिली लोक्षाई को सुद्रट करने के लिए कई काम हुए रियास्तों का समापन हुआ द्रम नहिपेक्स रास्त की स्तापना हुई जमिदार पर था समापन हुई पिछड़े वर्ग और इस्तरियों के ओर ध्यान गया लेकिन देश के आरते किस्ते निरंतर सोचनी होती गई अव मुल्यन और यूद की यूद से कीमते बढ़ गई सरकार चुनाव के नाटक में होलच करके कुर्शी बचाने के चक्रें फुस गई उसने आजा दी का ये रूप जो सामने आना चाहिए था वो नहीं आ सका आठवे दसमें देश कि इस कसम साथ में इस पेचिदगी में पेदा हुई सरकार बदली फिर आदमी तो बदले लेकिन काम का धंग वही रहा स्वतंता प्राप्ति के परसाथ हिंदी सायते में प्रगति हुई एक तो सामाजिक और आर्थिक अभिवस्ताने लेकों का मोभंग भी कर दिया निराशा की स्थिति से गुजर रहे थे इसमें आउसरवाद गर कर गया प्रिणाम यह हुआ कि सायते का विकास्त हुआ प्रंतु नया मोड नहीं आया लेकिन अभी तक जो आना था वो स्वतंत्र देश के सायते को ज दोतना प्राप्ति के बाद उस काल के उनकी रचनाओं का प्रोड काल है इस काल में अग्ये ने लिखा कि नए संक्रम में हिंदी कविता के स्वरूप में गैरा प्रिवर्तन हुआ खड़ी बोली ककावे पहले लोग वहीं पर उत्रा उसकी द्रश्ती इस्वरप्रक से बदल खड़ी कर मानो प्रख हुई फिर उन्होंने मानो समाज की बीतर वेक्ति और समाज के रूप में उसकी प्रंप्रा को पेचाना एक नए साहिते की विष्यष् sth नहीं थी अग्य साहिते की भी यही विष्यष्था थी इंसानी सभेता का विकास किया घ्रष्षी सभेता ने उध्योगे की योगी में प्रिवेश्च किया लोग एक दूसरे के नजदिक आई पुझी केंदर में आई जीवन के मापदंड बदले, सब बेताओं का संगर्श हुआ, मुले हिंदा की स्थिति आई, साहित एकला, रानिती, समाज और यूगीन मान सिक्ता में प्रिवर्तन आया, बुद्धी जीवियों ने करवट लेते एतियास को जाचा परखा और वर्तमान पर दर्ड़ता से आश सत्य की प्रिश्टावना कर रहे थे, साहित एक प्रवर्तियों बदलाव जारी था, आचाया नाम संद सुपने लेन लेन लिखाया कि साहित ए जनता की संचित, चितवर्तियों का प्रतिविम्बे, इस प्रकार जनता जहां, प्रजा से ऐलग होकर कि लोगतंतर की बात कर रह इंग्लेंड उसमें इंग्लेंड का उपनिवेस था, उसका असर बारतिय साहिते पर भी पढ़ रहा था, क्योंकि बारति इंग्लेंड के लोगों के मेल दोल से यहां संपर्क में था, इस विपलवकारी समय का वनन करते हुए, डाक्टर सरीता माइस्वन ने लिखा है, यह समय था, जब देश को स्वतन्दा नहीं मिले थी, रानतिक मंद पर विविन प्रकार की संदोते हो रहे थे, सोशन दमन, युद, संत्रास, आदी के प्रवाव से सारा विश्व पीडि था, द्यूति मायुद की करून परिणाम सभी के सामने उपस्ती थे, सहिते में इसकी प जो किसी एक दल और एक विचार के नहीं थे, बलकि कावे की सेत्र में एक अनुवेसक दरश्टी के काण से प्रस्व जूड़ गए थे, इस संकलन के लिए सर्थी रखी गए थी, कि संकलित कभी मद्य वारती हो और उनका कावे संग्रहन प्रकाशित हो, सभी कभी इस बात को मान गए क्योंकि अगे इने तार सब्तक की भूमिगा में लिका था, कि संग्रहित कभीयों में कोई भी नहीं है, जिनके कभीता केवल उनके नाम के सारे खड़ियों, इसलिए ये कभी प्रकाशित करना चाहते थे, ये साथ कभी गजारंदमादव मुक्तिगोत, नेमी चंद तक ये दारना थी, कि ये संग्रहित कभी किसी एक इसकूल के नहीं है, किसी मंजिल पहुच नहीं रहे हैं, अभी राही है, राही नहीं, राहों की अन्यवेशी है, इन कभीयों के प्रति अग्ये की दारना ये थी, कि उनमें कुछ है और वे पाठे के सामने लाए जाने के पात्र हैं, तार सब्त की योजना के अनुसार प्रकास में आया और उनके प्रमपरा, विरोधी और सिल्फ बंजग बातें देखी गई, उनकी भूमिका में नवीन प्रियोगों को बल देने की बातें दोराई जाने लगी, जिससे प्रियोग सब्त प्रदान उठा, प्रियो रेकारन हमारे मत्य मटवर दिया गया, ऐसा अगे केते हैं, हम वादी नहीं रहे उन्ने वाद पर विष्वास करतेहं, अत्रह हमें प्रियोग वादी क klaärt पकर जितना हमें कवीता वादी के ना, इसके अलावा प्रियोगवाद के उद्धे की वेक्या के सम्मन्द में अलग अलग विद्वान है वो अपनी अलग अलग राई देते हैं और ये मानक और एक बात के उपर सहमत नहीं हो पाते हैं प्रियोगवाद के महतों पर ये विचार किया जाए तो प्रियोगवाद में साइटे के प्रते के इस तर पर सम्रद किया कविता के भाव वासा और सिल्प के बंदन से मुक्तों कर उसे एक नया संसकार दिया है बाद में प्रियोगवाद की उपदानों को आधार पर आने वाली कविता की दिशादस्टी मिली जिसके काण से प्रियोगवाद का बहुत मैत्व है इसी नई कविता की निर्मान में प्रियोगवाद की भाव भूमी परीवा हो पाया है यदि प्रियोगवाद नहीं होता तो नहीं कविता का विकास सम्भवनी था